Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित कुमार सिंह। आज मैं आपको एक फुटवेयर कंपनी बताऊंगा जिसमें आप पैसा retirement के लिए लगा सकते हो, अपने बच्चों के शादी के लिए पैसा लगा सकते हो, वेल्थ क्रिएट करने के लिए पैसा लगा सकते हो। फुटवेयर एक ऐसा इंडस्ट्री है फ्रेंड जिसमें पैसा बनने की चांसेस कई गुना है, क्योंकि हम सभी लोग जूते चप्पल के बिना कहीं जा नहीं सकते और एक दो साल में तो हम लोग चप्पल जूते चेंज करते हैं, कई लोग तो छः महीना में चेंज करते हैं। तो आप लोग फुटवेयर कंपनी में पैसा लगाइए, आपका वेल्थ क्रिएट होगा।
आप अगर मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन दबा लो। अगर बेल बटन आप अगर नहीं क्लिक करते हो तो मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको नहीं मिल पाएगा।
सबसे पहले मैं क्वार्टर टू क्वार्टर रिजल्ट देख लेता हूं और आप लोग भी किसी भी कंपनी में पोजीशन बनाने से पहले एक बार उसका फाइनेंशियल कंडीशन के बारे में पता कीजिए, कंपनी के धंधे के बारे में पता कीजिएगा। अगर उनका बिजनेस अच्छा होगा तभी जाके आप उसमें retirement के लिए पैसा लगाइएगा, वरना आपका पैसा नहीं बन पाएगा। कई लोग हैं वो ये सोचते हैं कि मैं कोई भी Stock उठा के धर लूँगा तो मेरा पैसा बन जाएगा। भाई ऐसा बिल्कुल भी नहीं कीजिएगा आप लोग। तो देखिए नेट सेल टर्नओवर सितंबर 17 में था वो आठ सौ छियासी पॉइंट नाइन जीरो था सितंबर 17 में, और सितंबर 18 में हो चुका है वो छः सौ तिहत्तर पॉइंट जीरो सेवन हो चुका है। तो मुझे यहाँ पे नेट सेल अच्छा लग रहा है। टोटल इनकम देख लो, टोटल इनकम सितंबर 17 में था वो छः सौ एक पॉइंट सेवन टू था और सितंबर 18 में हो चुका है वो छः सौ सतासी पॉइंट नाइन सेवन हो चुका है। तो मुझे यहाँ पे नेट सेल्स और टोटल इनकम दोनों ही अच्छा लग रहा है quarter to quarter wise. Operating profit देख लो, ऑपरेटिंग प्रॉफिट सितंबर 17 में था वो 64.46 था और सितंबर 18 में हो चुका है वो 87.34 हो चुका है। एबिटा देख लो, एबिटा सितंबर 17 में था वो 79.28 था और सितंबर 18 में हो चुका है वो 102.23 हो चुका है। तो मुझे इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट एबिटा दोनों ही काफ़ी अच्छा लग रहा है quarter to quarter wise. Profit and loss पे देख लो, profit and loss for दिया सितंबर 17 में था वो 42.89 था और सितंबर 18 में हो चुका है वो 55.66 हो चुका है। रिपोर्टेड पैट देख लो, रिपोर्टेड पैट सितंबर 17 में था वो 42.89 था और सितंबर 18 में हो चुका है वो 55.66 हो चुका है। तो मुझे इसका क्वार्टर टू क्वार्टर रिजल्ट अच्छे दिख रहे हैं। अब मैं ईयर टू रिजल्ट देख ले रहा हूँ। पहले आप क्वार्टर टू क्वार्टर रिजल्ट देख रहे थे तो देखिए दिसंबर 13 में जो नेट सेल था वो दो हज़ार पैंसठ पॉइंट सेवनटीन था और मार्च 18 में हो चुका है वो दो हज़ार छः सौ उनतीस पॉइंट ट्वेंटी सेवन हो चुका है। तो मुझे इसका नेट सेल काफ़ी अच्छा लग रहा है ईयर टू ईयर वाइज। और ये जो फिगर फ्रेंड देख रहे हो मार्च 15 में ये 15 मंथ का है, तो हम लोग इसको नहीं देखेंगे, हम लोग सिर्फ 12 मंथ का ही देखेंगे। टोटल इनकम देख लो, टोटल इनकम दिसंबर 13 में था वो दो हज़ार छियानवे पॉइंट फिफ्टी टू था और मार्च 18 में हो चुका है वो दो हज़ार छः सौ अस्सी पॉइंट इलेवन हो चुका है। तो मुझे इसका नेट सेल्स और टोटल इनकम दोनों ही काफ़ी अच्छा लग रहा है year to year wise.
ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख लो, ऑपरेटिंग प्रॉफिट दिसंबर 13 में था वो 321.85 था और मार्च 18 में हो चुका है वो तीन सौ तिरपन पॉइंट सेवेंटी नाइन हो चुका है। एबिटा देख लो, एबिटा दिसंबर 13 में था वो तीन सौ तिरपन पॉइंट टू जीरो था और मार्च 18 में हो चुका है वो चार सौ चार पॉइंट सिक्सटी थ्री हो चुका है। तो मुझे इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट एबिटा दोनों ही काफ़ी अच्छा लग रहा है year to year wise. Profit and loss है देख लो, profit and loss for year December 13 में था वो 200.82 था और मार्च 18 में हो चुका है वो 223.58 हो चुका है। बाटा इंडिया का अब मैं ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका हूँ। इस कंपनी की स्थापना की गई थी वो 1931 में की गई थी। बहुत ही अच्छी कंपनी है, अच्छी मैनेजमेंट है ये। बाटा का आप शोरूम हर जगह आपको मिल जाएगा। मैं पटना में रहता हूँ, पटना में जगदेव पथ में रहता हूँ, तो जगदेव पथ में भी कई शोरूम है। केसवर पैलेस में शोरूम है, जगदेव पथ की मूर्ति के पास भी शोरूम है और भी कई जगह बाटा का शोरूम है। तो बाटा का शोरूम आपको आ, आ, हर जगह मिल जाएंगे। बाटा का आपको मैं यहाँ पे ब्रांड ये सब दिखा दे रहा हूँ, तो देख लो ये सब इनके ब्रांड्स हैं, ये सब देख सकते हो। पावर इनके ब्रांड है, पावर काफ़ी फेमस है बाटा का। वुमेन में भी यहाँ पे देख लो ये सब है, यहाँ पे देख सकते हो heel type, all women shoe, special features, collection, brands, ये सब है। मेन में भी यहाँ पे देख लो, यहाँ पे आ, सब शू का यहाँ पे है, casual boot, outdoor sandal, slipper, ये सब जो भी है फ्रेंड आप सब लोग को पता ही है। एसेसरीज में यहाँ पे देख लो बेल्ट है, शू केयर है, वॉलेट्स है। किड्स में भी यहाँ पे देख लो ये सब है, देख सकते हो। बाटा का स्कूल शू भी आते हैं, आप लोग को पता होगा, मैं भी बचपन में पहना हूँ बाटा का स्कूल शू। यहाँ पे भी देख लो बाटा का ये पावर ब्रांड का शू है, काफ़ी अच्छे क्वालिटी का होता है ये सब देख सकते हो। मेंस बूट, पंप्स, वोमेंस, यहाँ पे देख लो ये सब देख सकते हो, लेडीज़ के लिए ये सब है। काफ़ी अच्छी कंपनी है, आप इस कंपनी को portfolio में जगह दीजिए, आपका वेल्थ क्रिएट होगा। बाटा इंडिया अब तक किस टाइप से टर्न बना के दे चुकी है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखो 10 साल में बाटा इंडिया ने काफ़ी अच्छा टर्न बना के दिया है। तो देखिए 10 साल में टर्न है वो दो हज़ार तीन सौ तैंतालीस पॉइंट एट जीरो परसेंट टर्न है, तो काफ़ी अच्छा रिटर्न है। सेंसेक्स का टर्न है वो दो सौ नब्बे पॉइंट ट्वेंटी सिक्स परसेंट का टर्न है। थ्री ईयर में देख लो, थ्री ईयर में भी बाटा इंडिया ने काफ़ी अच्छा रिटर्न बना के दिया है। थ्री ईयर में रिटर्न है वो एक सौ बावन पॉइंट जीरो फाइव परसेंट का रिटर्न है। सेंसेक्स का रिटर्न है वो fifty point forty three percent का रिटर्न है। वन ईयर में देख लो, वन ईयर में रिटर्न है वो fifty nine point ninety three percent return है। तो ये स्टॉक 2018 में भी बहुत ही अच्छा रिटर्न बना के दिया है। सेंसेक्स का रिटर्न है वो थ्री पॉइंट नाइनटीन परसेंट रिटर्न है। ईयर टू डेट में देख लो, ईयर टू डेट में रिटर्न है वो one point six six percent का रिटर्न है। सेंसेक्स का रिटर्न है वो zero point eight eight percent का रिटर्न है।
वन मंथ में देख लो, वन मंथ में रिटर्न है वो four point nine one percent return है। सेंसेक्स का रिटर्न है वो जीरो पॉइंट इलेवन परसेंट रिटर्न है। वन वीक में भी देख लो, वन वीक में रिटर्न है वो minus zero point twenty three percent return है। सेंसेक्स का रिटर्न है वो one point zero five percent return है। वन डे में रिटर्न यहाँ पे कुछ भी नहीं है और सेंसेक्स का रिटर्न है वो zero point zero three percent return है। तो आप लोग इस कंपनी में पोजीशन बनाइए, आपका वेल्थ क्रिएट होगा। ये एक सेफ कंपनी है भाई जो आपको रखना चाहिए अपने portfolio में। बाटा इंडिया का आपको मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखा दे रहा हूँ। तो देखो प्रमोटर के पास जो होल्डिंग है वो 52.96% होल्डिंग है। एफआईएस का जो होल्डिंग है वो 10.35% होल्डिंग है। तो इस कंपनी में एफआईएस की अच्छी खासी होल्डिंग है। म्यूचुअल फंड का जो होल्डिंग है वो 16.86% की होल्डिंग है। तो म्यूचुअल फंड का होल्डिंग भी काफ़ी ज़बरदस्त है। इंश्योरेंस कंपनी के पास जो होल्डिंग है वो five point nine, five point three nine percent की होल्डिंग है। अदर डी पर जो होल्डिंग है वो जीरो पॉइंट इलेवन परसेंट की होल्डिंग है। नॉन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर के पास जो होल्डिंग है वो fourteen point thirty four percent की होल्डिंग है। कोई भी शेयर बाटा इंडिया का प्लेस नहीं है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। Aditya Birla Sun Life trustee private limited के पास जो होल्डिंग है वो 3.6% का होल्डिंग है। बाटा का आपको मैं वैल्यूएशन भी दिखा दे रहा हूँ। बाटा का जो पी रेशियो है वो 57.30 का पी रेशियो है। प्राइस टू बुक वैल्यू है वो 9.52 का इसका प्राइस टू बुक वैल्यू है। तो ये स्टॉक 9 के मल्टीपल पर ट्रेड करता है। डिविडेंड यील्ड है बाटा इंडिया का वो 0.35% है। आरओसी जो लेटेस्ट है वो काफ़ी ज़बरदस्त है फ्रेंड, 41.74% का। आरओई जो लेटेस्ट है वो 16.61% का है। तो मुझे इसका आरओसी काफ़ी ज़बरदस्त दिख रहा है। वैल्यूएशन यहाँ पे देख लो फिर बता रहा है। तो आप लोग इस कंपनी में पोजीशन बनाइए, फिर यही स्टॉक आपको 2000 3000 मिलेगा तो फिर आप लोग बोलोगे कि बहुत महंगा हो चुका है। अट्रैक्टिव जो बाटा इंडिया का जो प्राइस है वो 578 से 1028 के बीच अट्रैक्टिव प्राइस होगा। क्वालिटी भी यहाँ पे देख लो, क्वालिटी यहाँ पे गुड बता रहा है। सेल्स ग्रोथ देख लो फाइव ईयर का बाटा इंडिया का सेल्स ग्रोथ जो फाइव ईयर का है वो six point fifty seven percent का है। एवरेज जो ग्रोथ है फाइव ईयर का वो सेवन पॉइंट थर्टी फोर परसेंट का है। यहाँ पे भी देख सकते हो बाटा इंडिया किस टाइप से रिटर्न बना के दे चुके हैं। तो देख लो 10 साल में रिटर्न है वो 2350% रिटर्न है, 5 साल में रिटर्न है वो 132% रिटर्न है, 3 साल में रिटर्न है वो एक सौ बावन परसेंट रिटर्न है, 1 ईयर में रिटर्न है वो 60% रिटर्न है, ईयर टू डे में रिटर्न है 1% रिटर्न है, 1 मंथ में 5% रिटर्न है। मार्केट कैप देख लो, बाटा इंडिया का अच्छा खासा मार्केट कैप है। मार्केट कैप जो है वो चौदह हज़ार आठ सौ बावन पॉइंट सिक्स फोर का मार्केट कैप है। पी जो है बाटा इंडिया का वो 57.46 का पी है। इंडस्ट्री जो पी है वो 47.49 का। बुक वैल्यू है बाटा इंडिया का वो 115.05 का बुक वैल्यू है। अर्निंग पर शेयर जो बाटा इंडिया का है वो 20.11 का अर्निंग पर शेयर है। फेस वैल्यू 1 का है।
और भी मैं आपको कुछ दिखा देता हूँ। बाटा इंडिया का नेटवर्क देख लो, नेटवर्क जो है वो एक हज़ार चार सौ अठहत्तर पॉइंट सेवेंटी वन का नेटवर्क है। टोटल डेबिट देख सकते हो, इस कंपनी में कोई भी डेट नहीं है भाई, ये एक जीरो डेट फ्री कंपनी है। तो आप लोग इस कंपनी में पोजीशन बनाइए, आपका वेल्थ क्रिएट होगा। इन्वेस्टमेंट जो है वो 4.95 का इन्वेस्टमेंट है। टोटल जो एसेट्स है वो एक हज़ार चार सौ अठहत्तर पॉइंट सेवेंटी टू का एसेट्स है। तो आप लोग इस कंपनी में पोजीशन बनाइए, आपका वेल्थ क्रिएट होगा। बहुत ही अच्छी मैनेजमेंट है फ्रेंड्स कंपनी का। अगर फ्रेंड मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। पहले से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल बटन प्रेस करना। बेल बटन प्रेस नहीं करोगे तो मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको नहीं मिल पाएगा। और आप लोग बाटा इंडिया को लॉन्ग टर्म के लिए खरीद के रख लीजिए। जो लोग ZERODHA में अकाउंट खोलना चाहते हो मेरे लिंक के थ्रू खुला सकते हैं, मैं लिंक मैं दे रखा हूँ। धन्यवाद।